दिया तुमको ये लो।
झूठ मत बोलो सजन रे, झूठ मत बोलो।
सो हे गाइस, आ गया हूँ आप सभी के लिए फिर से न्यू video लेकर के। सो आज की video में गाइस आप लोग को इस वाले स्टेटस के ट्यूटोरियल बताने वाला हूँ। तो अगर आप भी कुछ इस टाइप का स्टेटस वीडियो क्रिएट करना चाहते हैं तो video में एंड तक के बने रहना एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना। सो ये वाला स्टेटस क्रिएट करने के लिए गाइस आप लोगों को Alight Motion ऐप की जरूरत पड़ने वाली है। अगर आप लोगों के पास नहीं है तो आप हमारे Telegram channel पर जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आप लोगों को Alight Motion में दो Preset इंपोर्ट करना है, एक यहाँ पे बुकमार्क Preset और एक एच डी आर इफेक्ट, ठीक है। तो दोनों को इंपोर्ट करने के लिए गाइस आप लोग को सिंपली क्रोम ब्राउजर में जाना है एंड वहाँ पे जाने के बाद आप लोग को SB Tech Y T search करना है। Then search करने के बाद फर्स्ट वाले वेबसाइट पे जाना, वहाँ पे आप लोग को जो दोनों Preset है वो मिल जाएगा। तो दोनों को आप लोग को इंपोर्ट कर लेना है और इंपोर्ट करने में अगर आप लोग को कोई प्रॉब्लम आता है तो आप video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाना, वहाँ पे आप लोग को एक video का link मिलेगा कि material डाउनलोड कैसे करें, वो video देख लेना, आप लोग को समझ में आ जाएगा। इसके बाद किस आप लोग को यहाँ पे Preset इंपोर्ट कर लेने के बाद Alight Motion ओपन कर लेना है। और अगर आप लोग को Editing में और भी कुछ प्रॉब्लम आता है तो आप मुझे Instagram पर DM करना, मैं वहाँ पे आप लोग का रिप्लाई जरूर से करूँगा। अब यहाँ पे Alight Motion में आने के बाद यहाँ पे आप लोग जो बुकमार्क Preset इंपोर्ट किए रहोगे इसको आप लोग को ओपन करना है एंड ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है। यहाँ पे जो ग्रुप्स वगैरह आप लोग को देखने को मिल रहा है इनमें कैसे आप लोग को फोटो रिप्लेस करना है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग को आगे में भी फोटो ऐड करना है। तो पहले कैसे हम यहाँ पे आगे में फोटो ऐड कर लेते हैं, इसके बाद आप लोग को बताऊंगा कि ग्रुप में किस तरीके से फोटो रिप्लेस करना है। तो इस वाले जहाँ पे ग्रुप सेवन यहाँ पे एंड हो रहा है ना, इस वाले बुकमार्क पे आना है आप लोग को, यहाँ पे टैप करना और प्लस पे टैप करके आप लोग को मीडिया पे जाना है। यहाँ पे जाने के बाद जिस फोटो का आप स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हैं वो फोटो आप लोग को इस तरीके से लेना है और ये लेने के बाद जिस आप लोग को यहाँ पे थ्री डॉट पे टैप करके इसको फिल कंपोजिशन एरिया के ऑप्शन पे टैप करना है। अब ये करने के बाद अगर आप फोटो को जूम वगैरह करना चाहो तो यहाँ पे आप लोग को मूव एंड ट्रांसफॉर्म के ऑप्शन पे आ जाना है एंड थर्ड वाले ऑप्शन पे आना, यहाँ से इसको आप इस तरीके से जूम कर सकते हो, ठीक है। और अगर इसको आप स्लाइड वगैरह करना चाहो तो यहाँ पे फर्स्ट वाले ऑप्शन पे आना, इसको आप यहाँ पे इस तरीके से स्लाइड करके एडजस्ट कर सकते हो। इसके बाद इस आप लोग को यहाँ से बैक आना है और इस वाले बुकमार्क पे आना, नेक्स्ट वाले पे, ठीक है। तो फिर से इस वाले ऑप्शन पे टैप करना और फोटो का आगे का जो पार्ट है इसको कट करना है। तो कट करने के लिए यहाँ पे आपको टैप कर देना है, कट हो जाता है, ठीक है। अब फिर से आप लोग को इस वाले बुकमार्क पे रहना है, प्लस पे टैप करके मीडिया पे आ जाना है एंड यहाँ पे आने के बाद नेक्स्ट फोटो इस तरीके से लेना, फिर से आप लोग को थ्री डॉट पे टैप कर फिल कंपोजिशन कर लेना है, एडजस्ट वगैरह करना चाहो तो मूव एंड ट्रांसफॉर्म से कर सकते हो। अब कैसे आप लोग को फिर से नेक्स्ट वाले बुकमार्क पे जाना है, तो यहाँ पे टैप करना और आगे का पार्ट कट करना है, ठीक है। तो इस वाले ऑप्शन पे आप लोग को फिर से एक बार टैप कर देना है, तो कट हो जाता है। अब फिर से प्लस पे टैप कर मीडिया पे आना, नेक्स्ट फोटो लेना, थ्री डॉट पे टैप कर फिल कंपोजिशन करना, नेक्स्ट वाले बुकमार्क पे जाना और आगे का पार्ट कट कर देना है, फिर से प्लस पे टैप कर गई। मतलब इस तरीके से आप लोग को लास्ट तक के फोटो ऐड करते जाना है, ठीक है।
तो देखना इस तरीके से सिंपल सा आप लोग को प्रोसेस है, इसको आप पूरा कंप्लीट कर लेना। अब गाइस आप लोग को इन फोटोज में कुछ इफेक्ट वगैरह अप्लाई करना है, तो इसके लिए आप लोग को सिंपली यहाँ से बैक आ जाना है और बैक आने के बाद जो आप सेकंड Preset import किए रहोगे शेक इफेक्ट वाला, इसको आप लोग को ओपन करना है। एंड यहाँ पे जो नीचे में जो लेयर दिख रहा है ना, फोटो पे आप लोग को टैप करना है और यहाँ पे इफेक्ट पे आकर के गाइस थ्री डॉट पे टैप करना और इसको कॉपी इफेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ से आप लोग को फिर से बैक आकर के बुकमार्क Preset ओपन करना है और जहाँ पे आप फोटो ऐड किए रहोगे उन फोटोज में आप लोग को इस इफेक्ट को अप्लाई करना है। तो फर्स्ट वाले पे टैप करना, इफेक्ट पे आना, थ्री डॉट पे टैप कर पेस्ट कर देना, नेक्स्ट वाले पे टैप करना, इफेक्ट पे आना, थ्री डॉट पे टैप करके पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप जितने भी फोटो यहाँ पे लगाए रहोगे सभी में आप लोग को इस वाले इफेक्ट को अप्लाई करते जाना है। तो इसको इस तरीके से आप इसको पूरा कंप्लीट कर लेना। अब गाइस आप लोग को ग्रुप में फोटो रिप्लेस करना है, ठीक है। बट यहाँ पे इस ग्रुप में फोटो रिप्लेस करने से पहले आप यहाँ पे जो फोटो रिप्लेस करोगे उसके साइज को नाइन इंटू सिक्सटीन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। अगर उस फोटो का साइज ऑलरेडी पहले से ही नाइन इंटू सिक्सटीन में है तो आप इसको यूज़ कर सकते हो, बट अगर नहीं है तो आप लोग को सिंपली यहाँ पे लास्ट पे आना है और यहाँ पे आने के बाद गाइस प्लस पे टैप करके मीडिया पे आना है। मीडिया में आने के बाद जिस फोटो का आप स्टेटस वीडियो मतलब बनाना चाहते हैं, जिस फोटो का ग्रुप में रिप्लेस करना चाहते हैं, उस फोटो को इस तरीके से लेना है एंड थ्री डॉट पे टैप कर फिल कंपोजिशन करना है। इसको आप एडजस्ट वगैरह करना चाहो तो मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना। इसके बाद इस फोटो को सेव करना। तो सेव करने के लिए गाइस आप लोग को सिंपली यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे टैप करना है, करंट फ्रेम पीएनजी पे टैप करना और एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना। इसके बाद यहाँ पे नीचे में सेव का ऑप्शन आएगा तो सेव पे आप लोग को टैप कर देना है, ठीक है। यहाँ पे फोटो जो है नाइन इंटू सिक्सटीन में सेव हो जाता है। अब इसको बैक आकर के इसको डिलीट करना है, फिर से प्लस पे टैप कर मीडिया पे आना, नेक्स्ट फोटो इस तरीके से लेना और थ्री डॉट पे टैप कर फिर से फिल कंपोजिशन करना है। अब गाइस आप लोगों को फिर से यहाँ पे टैप करके करंट फ्रेम पीएनजी पे टैप करना और एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना। तो इस तो इस तरीके से गाइस आप लोगों को लगभग पाँच छः फोटो को नाइन इंटू सिक्सटीन के साइज में कन्वर्ट कर लेना है, इसको भी आप लोग को डिलीट कर देना है। अब यहाँ पे आप लोग को फर्स्ट वाले ग्रुप पे टैप करके यहाँ पे एडिट ग्रुप में आना है और यहाँ पे आने के बाद इस यहाँ पे दो लेयर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ऊपर वाले पे आप लोग को टैप करना है, यहाँ पे कलर एंड फील पे आना। अब इसके बाद आप लोग को इस वाले ऑप्शन पे आना है, देखिए यहाँ पे टैप करना, फिर यहाँ पे टैप करना एक बार। इसके बाद जो मीडिया है वो ओपन होकर के आ जाता है। अब गाइस आप लोग को यहाँ पे Alight Motion के फोल्डर पे जाना है। यहाँ पे जाने के बाद आप लोग को वो फोटो देखने को मिल जाएगा जो आप नाइन इंटू सिक्सटीन में कन्वर्ट किए रहोगे। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी काफ़ी सारे फोटोज़ को कन्वर्ट कर रखा है, तो आप लोग को कोई सा भी एक फोटो लेना है और प्लस पे टैप कर देना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे फोटो इस तरीके से आ जाता है। अब आप लोग को यहाँ से बैक आना है, ग्रुप टू पे टैप करके एडिट ग्रुप में आना है, फिर से आप लोग को ऊपर वाले लेयर पे टैप करना है, कलर एंड फील पे आना, यहाँ पे टैप करना, फिर से इस वाले ऑप्शन पे एक बार टैप करके कोई सा भी एक फोटो यहाँ पे सेलेक्ट करके इसको प्लस पे टैप कर देना है, ठीक है। अब फिर से यहाँ से बैक आना, ग्रुप थ्री पे आप लोग को टैप करना है, फिर से एडिट ग्रुप में आना एंड यहाँ पे भी गाइस आप लोग को इसी तरीके से जो फोटो है उसको रिप्लेस करते जाना है। तो देखिए गाइस यहाँ पे आप लोग को सेम तरीके से फोटो रिप्लेस करते जाना है, उसको आप पूरा कंप्लीट कर लेना, ठीक है। और जब ये कंप्लीट हो जाएगा इसके बाद यहाँ से आप लोग को बैक आना है, H D R effect open करना। अगर आप अपने वीडियो में एच डी आर इफेक्ट लगाना चाहते हो तो इन दो लेयर को आप लोग को कॉपी करना होगा, ऊपर का फर्स्ट वाले पे लॉन्ग प्रेस करना, सेकंड को भी सेलेक्ट करना और इस वाले ऑप्शन पे टैप करके आप लोग को कॉपी टू लेयर करना है। इसके बाद यहाँ से बैक आना, बुकमार्क Preset आप लोग को ओपन करना है, इस वाले ऑप्शन पे टैप करके पेस्ट टू लेयर कर देना है और दोनों को फिर से सेलेक्ट करना, लास्ट पे आना, इस वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है, ठीक है। यहाँ पे जो एच डी आर इफेक्ट है वो भी लग जाता है। ये हो जाने के बाद किसी आप लोग का video जो है पूरा कंप्लीट बन करके रेडी हो जाता है। और video पसंद आया तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ही प्रेस कर लेना एंड कमेंट करके जरूर बताना कि video कैसी लगी। अब आप लोग को सिंपली इसको एक्सपोर्ट करना है तो इस वाले ऑप्शन पे टैप करना और एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना। आप लोग का video जो है गैलरी में सेव हो जाता है।